थे काइज प्रोफेसर निडित्रुफेदि हर इस वीडियो में हम टाइब 2 सम देखेंगे औफ 5 इंडेक्स and W इंडेक्स बैट इससे पहले अगर आपने मेरा प्लेइ Student चेक ना करा हो फाइब इंडेकस और W इंडेक्स तो जरूर से चेक करें ताकि आपको हर एक तरह के सम और में देखा था कि हमें दी गई होगी value of precipitation क्या फिर से में बोल रहूँ value of precipitation और you can say rainfall which is in centimeter जो हमें दिया होगा साथ में runoff दिया होगा और 5NW index हमने find करना होगा अब type 2 में क्या difference होगा type 2 में हमें दिया होगा rainfall rate और intensity which is in centimeter per hour centimeter per hour यानि यहां हमें precipitation की जगा दिया होगा rainfall intensity और साथ में surface runoff तो दिया होगा और यहां भी 5 index और W index हमने find करना होगा चलो जल्दी से sum देखेंगे दो तरह के पहला sum देखते कि यहां दिया है कि 4 storm of 3 hour duration यानि तीन गंटे बारिश होई so total time is a 3 hour फिर हमें दिया है जो time दिया है कि कितने interval है so 30 30 30 30 30 30 मिनिट के interval है और interval time भी हमें लिखेंगे given data में क्योंकि कोई formula ऐसे भी है जिसमें interval time use होता है जो ध्यान रखना है छोटी बात है बट important है और साथ में यह भी ध्यान रखना है कि जो यह interval time है उसकी value minute में दी है और हम use करते हैं सारी value hour में तो उसको convert करेंगे साथ में rainfall rate दिया है that is a centimeter per hour अब जब भी आपको sum exam में मिले तो अपने ध्यान से देखना कि यहां आपको कौन सी value दी है अगर precipitation दिया होगा तो वो centimeter में होगा तो आपको समझ में आ जाएगा यह type 1 sum है और फि 2 sum कर रहे है और फिर runoff दिया है और 5 index और W index हमने find करना है तो चलो जल्दी से पहला काम क्या करना है given data लिखना है total time that is 3 hour interval time is 30 minute यानी क्या होता है 1 hour equal to 60 minute so 13 upon 16 hour फिर runoff दिया है 5 index and W index find करना है जब दोनों find करने है तब हमें पता है कि हम use करते है W index पहले find करते है और फिर हमें पता है as we know that 5 index is greater than W index उस तरह से फिर हम 5 index find करते है बाट यहां क्या है twist तो twist इतना है क्योंकि हमारे जो 5 index and W index दोनों के formula है उसमें जो formula में use होता है वो precipitation है ना की intensity क्या है precipitation है so हमें क्या चाहिए value precipitation में चाहिए so हम intensity that is a centimeter per hour उसको हम convert करेंगे precipitation में which is in centimeter समझ में आ रहा है so चलो जल्दी से करें total intensity कितनी होगी सबके summation कर दे 1.5 से लेके 1 तक so सबका होगा 15.7 cm पर अबर फिर precipitation क्या होता है so precipitation equals to intensity into time ऐसे समझ में ना आए तो precipitation होता है centimeter में intensity होती है centimeter per hour में अगर इसको hour से multiply हो याई time से तो hour will cancel so दोनों side unit same हो जाएगे यानि यह हो गया हमने find करना है precipitation intensity हमें मिल गई है total intensity is 15.7 minute में हमें दिया था सो हमने hour में convert किया that is 13 upon 16 बट ध्यान रखे जब जब आप precipitation के लिए आप intensity into time करें तो ध्यान रखे आपने यह टोटल टाइम नहीं लिखना है आपने क्या लिखना है आपने लिखना है इंटरवल टाइम जो time है जो 30-30 minute वाला जो इंटरवल टाइम है वह आपने लिखना है सो यह चोटी बात है बट बहुत important है यह ध्यान रखे आपको total precipitation मिल गया that is 7.85 cm समझ में आ रहा है अब तो easy है पहले क्या करेंगे w index और 5 index दोनों बोले हो तो पहले करना है w index so w index का formula है total precipitation minus runoff अगर आप q लिखते है यहां तो भी सही है बट मैं यहां runoff यानि r से इंडिकेट कर रही है so r upon total time so p that is a 7.85 r हमें already रिया that is 3.5 and total time is a 3 hour जलदी से calc में solve करें यानि w index मिल जाएगा that is 1.45 cm per hour अब एक बहुत ही important math मुझे बतानी है और इस तरह के सम काफी पूछे जाते है अब 5 index के लिए कई बच्चों को दूवीदा होगी कि यहां ऐसा ही formula क्यों use किया है तो वो दोनों हम solve करेंगे 5 index दो तरह से find हो सकते है बट book में आपको जो formula दिया है यह वाला use किया है run of equal to sigma i-5 into t ऐसा क्यों क्योंकि यहां intensity हमें दी है data में नाकी precipitation यहां यानि हमें intensity वाली value दी है तो उन्होंने सोचा कि हम यह वाला use करेंगे ठीक है तो यह सबसे सही है कि यही यूज करना चाहिए बट काफी बच्चों को doubt हो सकता है जिन्होंने ध्यान से सारे sum किये है बुक के उसे होता है कि अब इस तरह से भी हो सकता है कि हम पता है कि five index और double index जादा है फिर ऐसा formula तो है हमारे पास तो क्या इससे नहीं हो सकता फिर वहां तक छोड़ देते वह गलत बात है अपने try करना चाहिए अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यहां से भी कर सकते तो वह method होगा तो मैं तो आपको दोनों method से बताऊंगी बट जो पहले आपकी book में दी है first method उससे ही कर लेते हैं so यह method से five index find करते हैं जब आपको data क्या होते है intensity में यानि की rainfall rate which is a centimeter per hour दिया हो और आपको five index find करना हो so यहां क्या है runoff equals to sigma i-5 into t but यहां भी ध्यान रखें यह जो t है व उसको convert करेंगे hour में so 13 upon 16 हो जाएगा अब बात क्या यहां रखनी है कि यहां जो intensity हम use करेंगे five में से deduct करने के लिए so वो कौनसी होगी वो intensity होगी जो w index से ज्यादा होगी जो w index हमने find किया वो कितना आया 1.45 cm per hour उससे ज्यादा intensity होगी वो ही runoff produce करेगी क्योंकि हम find क्या कर है runoff समझ में आ रहा है इसका भी unit में आपको सिखा देती हूं अगर आपको यह formula याद ना रहा है runoff होता है centimeter में intensity होती है centimeter per hour में 5 भी होता है centimeter per hour में और time होता है hour में और time हो जाएगा सो दोनों सेंटिमीटर सेंटिमीटर आ जाएगा runoff होता है centimeter में अब जैसे मैंने बोला कि हम यहां कौन सी intensity यूज करेंगे वो यूज करेंगे जो इस टबली इंडेक्स से ज्यादा होगी यानि कि 1.45 से ज्यादा होगी कौन सी है देख लीजे यह यह क्यूंकि यह 1.5 है यानि 1.45 से ज्यादा यानि यह नहीं है उसके अलावा सार है यानि 1,2,3,4 and 5 value है जो हम यूज करेंगे यानि हमारा formula उसमें रख दीजिए runoff की value already sum में है which is 3.5 अब हमने क्या करना है I कितना फैले लेंगी 1.5-5 5 नहीं लिखना है 5 हमने find नहीं क्या 5 हम 1.5-5 फिर दूसरी intensity थी 3.5 4.5 3.2 and 2 यानि 1,2,3,4 and 5 यह सारी intensity है वो 1.45 से ज्यादा है देख लीजी यह सारी ज्यादा है into interval time which is in 30 minutes so हमने अवर में convert करने के लिए किया 13 upon 16 चलो जल्दी से करें तो यह हो गया 3.5 इस सब को solve करें 1.5 plus 3.5 plus 4.5 यह सब करेंगे तो होगा 14.7 1,2,3,4 and 5.5 into 13 upon 60 यह सब चला जाएगा cross multiplication so 3.5 यह सब 16 upon 13 हो जाएगा यह सब ऐसा हो जाएगा इसको solve करें तो 7 आएगा यह होगा 14.7 minus 5.5 यह सब चला जाए तो यह सब चला जाएगा minus 7 so 5 5 equal to this month तो 5 equals 2 क्या होगा so 5 equals to 7.7 upon 5 यानि 1.54 cm per hour यानि आपका sum यहां complete हो गया so यह जो method हमने की है वो आपकी हुई book के हिसाब से जो है वो अब जो मैंने बोला कि अगर आपके मन में doubt है कि क्या हम वो जो दूसरी है वो use नहीं कर सकते है तो मैं वो आपको करके दिखाती हूँ वो भी कर सकते है आप जो second method है उसमें हम क्या करते है कि जब हम w index find कर लेते हैं फिर हम क्या करते हैं हम ऐसा सो जो हमारे पास है कि assume करते है कि जो 5 index है वो w index से ज्यादा होता है so 5 index is greater than w index so 5 index है वो w index से यानि 1.45 cm per hour से ज्यादा होगा अब ध्यान क्या रखना है वो बात मैं आपको बताऊंगी minus runoff upon effective time तो अपने ध्यान रखना है कि यहां जो है वो precipitation है और जो value हमें दी है वो क्या है वो सारी intensity में है सो हमें क्या करना है कि पहले तो हम देख लें कि 1.45 से ज्यादा कौन सी है सो जैसा हमने आगे देखा वही होगा कि यह एक नहीं आएगी बाकि 1,2,3,4,5 यह सारी आएगी बट यह सारी value है intensity में बट एस पोर formula तो हम यूज कर रहे है precipitation effective precipitation तो effective के लिए तो हमने 1,2,3,4,5 लिग दिया जो हमने टाइप 1 में भी गया था बट टाइप 1 में हमें अमने इस hour से नहीं multiply किया था क्यों क्योंकि वह already जो value थी वह precipitation में थी यहां जो value है वह intensity है which is in centimeter per hour और इसको हम hour से multiply करें so hour hour will cancel so यह value convert हो जाएगी centimeter में यह ध्यान से सबजने वाली बात है इसके लिए अपने क्या करना होगा type 1 sum ध्यान से देखना पड़ेगा फिर यह type 2 sum देखने के बाद भी खुद के आपने अपने लिए एक sum है जो not pen लेके करना पड़ेगा तब दोन से लेके ठीक है तो यह जो है वो सेंटीट सो मैं आपको इंपोर्टन बात बता रहे हो फिर ऐसा मत बोला कि मैडम ने किया था फिर यह तो हो नहीं रहा तो ध्यान रखें कि यह है वो इंटेंसिटी है और इसको हमने अवर से multiply किया यानि यह सेंटीमीटर में convert हो जाएगा यह तो हमें दिया है और इफेक्टिव टाइम कितना होगा सो ध्यान रखें यह 30-30 मिनिट है यह वन अवर यह वन अवर यह टू अवर और यह 2.5 यह तो आएगा नहीं क्योंकि इसके इंटेंसिटी कम है तो 2.5 अबर आएगा ठीक है सो इफेक्टिव टाइम इसको अच्छ होगी इंटेंसिटी में भी है और आपको प्रेसिप्रेशन में करने के लिए यहां मल्टिप्लाइ करना होगा अकर यह जंजट में नहीं पढ़ना है इसलिए आपके बूक में आपको यही मैथड दी है आर इस इकोल स्टू सिगमा आई माइनस 5 इंटू टी बट यह कब इस वेल्यू से 5 इंटेक्स करेंगे समझ में आ रहा है ओके चलो ठीक है तो मैंने तो आपको दोनों मेथड से समझा दी अब लास्ट में क्या करते हैं लास्ट में हम यह हाइटोग्राफ ड्रो करेंगे रेंफुल रेट यानि इंटेंसिटी सेंटिमीटर पर अवर यह 4.3.22 सारी रख दीजिए और फिर क्या करें 5 इंटेक्स देट इस 1.54 यानि यह 1.5 से थोड़ी उपर होगी इसको ड्रॉ कर दीजिए यहां सेंटिमीटर पर लगए इसके नीचे जो भी होगा वह होगा लॉसिस हमारे और यह जो हमने लाइन इंडिकेट किया है वह बतारी क यह रन ओफ प्रोड्यूस करते हैं सो यह रहा रन ओफ समझ में अब चलो जल्दी से दूसरा सम देखते हैं यानि क्लियर ही हो जाए पूरा सो सम टू है जहां हमें कुछ ऐसा दिया है कि हमें रेट ओफ रेंफोल फॉर 30 मिनिट यानि यहां भी इंटर्वल 30 मिनिट है टोट है अगर यह समझना है तो आपके डबली इंडेक्स वाला जो थियरी हमने किया है वो जरूर से देखे जाके सो चलो अब कुछ रही करना टोटल टाइम है यह इंटर्वल टाइम भी लिखना है 30 मिनिट हम लेते सारी वैल्यू आवर में सो इसको करेंगे 30 by 60 अवर यह हो गया जब आपने इंटेंसिटी दी हो क्योंकि हम फॉर्मिला में यूज करते है प्रेसिपरेशन टू फाइंड डबली इंडेक्स सो हमें इंटेंसिटी को कनवर्ट करना होगा प्रेसिपरेशन में सो इंटेंसिटी टोटल कितनी होगी सबके सम कर दीजे 1.5 से लेके 1.2 तक यान दीज़ा होता है अवर में और अवर विल कैंसल हो जाहेगा समझ में आ रहा है आँ तो दोनों साइट सेंटी मिटर में वेल्यू मिल जाएगी सो प्रेसिपटेशन क्या होगा फिस उर्टेंसिटी हमें मिली 15िं टाइम हमारा इंटर्वल टाइम होगा त्यान रखना है कॉन स तब तो कोई problem ही नहीं, issue ही नहीं है, जो हमने type 1 sum में देखा है, ठीक है, step 2 होता है हमने w index find करना, so w index का formula होता है p minus r upon tr, जब हमें depression और सारे losses ना दी हो, बट जब दिया हो तब हम क्या करेंगे, उसमें से जो loss है उसको भी deduct करेंगे, उसके लिए आपने w index वाली theory जरूर से दे करना है, so p minus r minus sr upon tr, total precipitation हमने find किया, that is 7.5, runoff हमें 3 cm दिया है, depression losses that is 1 cm upon total time that is 3 hour, ठीक है, तो फिर w index मिल गया, that is 1.166 cm per hour, जलो w index हो गया, फिर 5 index find करना, so 5 index के लिए जो हमने आगे देखा, दो तरह कि मैं धड़ो सकती है, बट आपके book में जो दिये है, जो easy होती है, find करने में तो आपको यही करना है, so runoff equals to sigma i minus 5 into t, ये कब यूज करना है, यानि जब हमें intensity और runoff दिया हो, precipitation नहीं, कब intensity और runoff दिया हो, और हमें 5 index find करना हो, तभी, बट ध्यान रखे कि यहां जो t है, उसमें हम interval time लेगे, ना कि total time समझ में आ रहा है, so runoff हो गे हमारा 3, यहां जो भी intensity होगी, वो वाली लेगे, जो w index से ज्यादा होगी, यानि 1.16 से ज्यादा होगी, कौन सी है, देख लीजे, 1.16 से, यानि ये सारी जो value ह 1, 2, 3, 4, 5, 6, ये सारी value है, वो ज्यादा ही है, यानि सारी value आएगी, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, so 1.5 minus 5, 3.2 minus 5, क्योंकि 5 हमने find करना है, 5 को हम आगे जाके subject बनाएंगे, तो सारी value कर दीजे, into interval time, यानि ये हो गया 3, ये सारी करेंगे, 1.5 plus 3.5, 4.3, 2.7, 2.1 and 1.2, यानि होगा 15 minus 6, 5, into 13 upon 60, ये सेट चला जाएगा, 3 into 60 upon 30, 50 minus 6, 5, इसको solve करें, यानि 6, 5 equal to 9, यानि 5 equal to 9 by 6, यानि 5 index मिल गया, 1.5 cm per hour, आपका sum यहाँ complete हो गया, बट जैसे मैंने बोला कि अगर आपको लगता है, मुझे ये method नहीं use करनी है, वैसे ये easy है, जो आपके book में, reference book में, सब में यही दी है, जब तब जब आपको intensity दिया हो, बट अगर आपको लग रहा है, कि मुझे नहीं मैडम ये वाला use करना है, तो भी कोई गलत नहीं, मैं आपको दिखाती हूँ, क्या ध्यान रखना है, ध्यान सिर्फ इतना रखना है, कि ये जो value है, क्योंकि ये intensity है, सो कि centimeter per hour में, और इसको हमने अवर्म से multiply करना होगा, यानि ये value हो जाए, centimeter में, यानि precipitation में convert हो जाए, समझ में आ रहा है, तो इतना ही करना है, और कुछ नहीं है, तो फिर हम क्या करें कि सारी value जो 1.166 से ज्यादा हो, यानि सारी ज्यादा ही है, सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, सारी value आ जाएगी, सो हमने स ये value intensity है, सो मुझे precipitation में, precipitation वाली value लेने के लिए इसको multiply करना पड़ेगा, तो ये best है, well and best है, उससे भी ज्यादा ये सही है, बट अगर याद ना रहे, तो आपके book में ये दिया है, वो इस तरह से आप sum करें, minus runoff, यानि that is a 3, और जो total time है, that is a 3 hour, इसको solve करें, सो इससे भ है, बट मैंने तब को दोनों तरह से बताया है, blast में जल्दी से हम क्या करते है, hydrograph draw करते है, so ये रही rainfall intensity, which is in centimeter per hour, time ध्यान रखे, minute में है, 30 plus 30, 60 plus 30, 90, 120, 150 and 180, फिर सारी value लिख दीजे, 1.5, 3.2, 4.3, 2.7, 2.1 and 1.2, अब हमें 5 index जो मिला है, that is 1.5, so ये एक value नहीं आएगी और ये भी नहीं आएगी, so ये हो गए सारे losses और उपर जो हमने दिखा है, that is runoff, so I hope आपको ये type 2 method भी समझ में आया है, next video जो हम type 3 करेगे समका वो भी ज़रूर से